इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है अल्ट फोन iOS downgrader tool ने, जो कि ईजीएस्ट टूल है आपके आईफोन को iOS seventeen से iOS sixteen पे डाउनग्रेड करने के लिए या फिर iOS sixteen से iOS seventeen पे अपग्रेड करने के लिए। फोन कनेक्ट करने के बाद बस iOS upgrade downgrade पे आपको क्लिक करना है। अगर आप iOS sixteen से iOS seventeen पे अपग्रेड करना चाहते हो अपने फोन को तो अपग्रेडिंग सिस्टम पे टैप कर लीजिए, और अगर आप डाउनग्रेड करना चाहते हो iOS seventeen से iOS sixteen पे तो आपको चूज करना है डाउनग्रेडिंग सिस्टम। अब यहाँ पे इनिशिएटिंग डाउनग्रेड पे क्लिक करना है। iOS sixteen के जिस फर्मवेयर वर्जन पे आपको जाना है वो यहाँ से आप चूज कर लो और क्लिक कर लो आप डाउनलोड के ऊपर। ये फर्मवेयर डाउनलोड होगा और आपके iOS seventeen वाले आईफोन पे इंस्टॉल होगा और आपका आईफोन सेफली डाउनग्रेड हो जाएगा iOS seventeen से iOS sixteen पे विदाउट यूजिंग iTunes। अगर अपग्रेड डाउनग्रेड होने के बाद आपको प्रॉब्लम्स आते हैं तो एक सौ पचास प्लस आईफोन के प्रॉब्लम्स आप सॉल्व कर सकते हैं इससे, जैसे एप्पल लोगो पे अटकना, बूट लूप में अटकना। और यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड रिपेयर और डीप रिपेयर दो ऑप्शंस मिलते हैं। अगर छोटी मोटी प्रॉब्लम है तो स्टैंडर्ड रिपेयर से आप इसको कर सकते हैं इजीली सॉल्व। यहाँ पे भी लेटेस्ट फर्मवेयर आपको डाउनलोड इंस्टॉल कर लेना है और यही सॉफ्टवेयर आपके आईफोन पे वो फर्मवेयर इंस्टॉल कर देगा और इसी से आप वन क्लिक से रिकवरी मोड में एंटर या एग्जिट भी कर सकते हो। और आपको डिवाइस रीसेट करना है तो वो भी यहीं से हो जाएगा। और इनका दूसरा सॉफ्टवेयर भी है जो कि है UltFone iOS data manager. iOS data manager से अपने आईफोन को कनेक्ट करने के बाद आप कंप्लीट फोटोज का बैकअप बना सकते हैं, एप्पल म्यूजिक, एप्पल टीवी और बाकी सारे ऐप्स को यहीं से मैनेज कर सकते हैं। म्यूजिक को फोन से iTunes में ट्रांसफर कर सकते हैं और iTunes से डिवाइस पे। डिवाइस की स्टोरेज फुल हो गई है, क्लीन करना है तो वो भी पॉसिबल है, और आपने कोई बैकअप बनाया तो उसके रिकॉर्ड्स भी यहीं से एक्सेस कर सकते हो। डिवाइस की ऑथेंटिसिटी टेस्ट करना चाहते हो तो वो भी यहीं से कर पाओगे। UltFone iOS downgrader tool और UltFone iOS data manager का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसको चेकआउट जरूर कीजिए।
हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS seventeen से iOS sixteen पे कैसे डाउनग्रेड कर सकते हो सेफली विदाउट डेटा लॉस मैं आपको बताने वाला हूँ। क्यों ऐसा मैं बता रहा हूँ आपको, मतलब सीधा iOS seventeen से iOS sixteen downgrade क्यों नहीं बता रहा हूँ, विदाउट डेटा लॉस क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि डेटा लॉस हो ही जाता है अगर आप iOS seventeen से iOS sixteen पे आएंगे। उसका रीजन ये है कि iOS seventeen का जो बैकअप है वो iOS sixteen के ऊपर आप री इंस्टॉल नहीं कर सकते, रीस्टोर नहीं कर सकते। उसके लिए आपको बैकअप को मॉडिफाई करना पड़ता है, विंडोज या मैक की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे मैं मैकबुक पे भी बताऊंगा आपको, विंडोज का भी एक मेथड जो है छोटा सा उसमें बता दूंगा आपको। बहुत ही सिंपल और इजी टू अंडरस्टैंड वे में ये चीज समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना। वीडियो को आधा देखेंगे और स्टेप बाय स्टेप आप करते जाएंगे और उसके बाद बीच में कोई स्टेप मिस हो जाएगा तो गलती आपकी है, मेरी गलती नहीं है। बैकअप आपका डिलीट हो गया तब भी गलती आपकी ही रहेगी, इसलिए केयरफुली इसको करो ताकि आपका डेटा लॉस ना हो। और iOS seventeen से iOS sixteen पे जाने के टाइम पे जो बैकअप का मेथड मैंने बताया, जो चीजें मैंने बताया, उसको आपको डिटेल में फॉलो करना है। तो ये हमारा आईफोन फोर्टीन प्लस है जिसपे हम iOS seventeen से iOS sixteen पे डाउनग्रेड करने वाले हैं। अभी यहाँ पे सेटिंग में चले जाते हैं, फिर जनरल में जाते हैं, अबाउट में जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं iOS version जो है ये iOS seventeen beta two है। आपका कोई भी iOS version होगा सेवनटीन का तो आप ये चीज कर सकते हो, डाउनग्रेड वाला प्रोसेस कर सकते हो। अब यहाँ पे हम फोटोज ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ फोटोज और वीडियोज है मेरे, तो ये हमारा जो रिस्टोर करेंगे हम उसके बाद आना चाहिए, डायरेक्टली तो आता नहीं है, तो इसलिए हम ये प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं। आप भी इसको फॉलो कीजिए जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे। अभी आपको जरूरत होगी आपके पीसी या मैक की, और उसके साथ आप एक लाइटनिंग केबल के जरिए से अपने फोन को कनेक्ट कर लेंगे सबसे पहले। अब यहाँ पे हमारा आईफोन जो है हमारे मैक के साथ कनेक्ट हो चुका है। अगर आपके पास विंडोज है तो आपको iTunes की जरूरत होगी और मैक है तो आप फाइंडर विंडो को ओपन कर लो और यहाँ पे आपके आईफोन का नाम बताएगा, इसको यहाँ से जो है आप चूज कर लो। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एक बैकअप बना लेना है। सबसे पहले मैनेज बैकअप को ओपन करके देख लो यहाँ पे कोई बैकअप है या नहीं पहले के। आपको ध्यान में रहेगा कि कौन से बैकअप को आप बना रहे हैं और अभी रिसेंट बैकअप कौन सा है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, backup your most important data on your iPhone to iCloud या फिर backup all the data on your iPhone to this Mac. इसके बाद एनक्रिप्टेड लोकल बैकअप का ऑप्शन भी है, लेकिन मैं ये नहीं कर रहा हूँ क्योंकि एक बार मेरा जो फाइल है वो करप्ट हो गया था इसकी वजह से। अगर आपको करना है तो कर सकते हैं, इससे आपका हेल्थ डेटा जो है वो रिटेन हो जाएगा, पासवर्ड रिटेन हो जाएंगे। अदरवाइज बाकी सारा जो डेटा है वो बैकअप आपको कर लेना है, ये वाला चूज करके। और एनक्रिप्ट करेंगे तो एक पासवर्ड रखना पड़ता है, कभी कभी पासवर्ड गलत भी बताते हैं बाद में। अभी हम बैकअप now पे कर लेते हैं क्लिक। अब बैकअप now पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक पासकोड पूछेगा आपके आईफोन का, तो वहां पे आईफोन का पासकोड आपको एंटर कर लेना है और आपका जो बैकअप का प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा। जब तक आपके फोन का बैकअप बन रहा है, आप अपने मैक में या विंडोज में सफारी, क्रोम जो भी होगा उसमें I P S W dot M E के वेबसाइट पे चले जाओ। यहाँ से आपको लेटेस्ट फर्मवेयर जो है वो डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आप प्रोडक्ट चूज कर लो, जैसे हमारा है आईफोन, और इसके बाद आपको यहाँ पे चूज करना है मॉडल। तो मेरा मॉडल है आईफोन फोर्टीन प्लस। आपका जो भी मॉडल रहेगा यहाँ से पूरी लिस्ट है वो आप चूज कर सकते हो। तो फोर्टीन प्लस में चूज कर लेता हूँ और यहाँ पे जो साइंड वर्जन है iOS sixteen का वही आपको डाउनलोड करना है। अनसाइंड वर्जन आप इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे, तो साइंड वर्जन पे आप यहाँ पे क्लिक कर लो और उसके बाद यहाँ से सीधा अपने पीसी या मैक में इसको कर लो डाउनलोड। अब यहाँ पे हमको क्या करना है गाइस, हमको हमारे आईफोन की सेटिंग में जाना है और before we install iOS sixteen हमको यहाँ पे फाइंड my iPhone को ऑफ कर देना है। तो यहाँ पे आपकी एप्पल आईडी जो होती है उसके अंदर यहाँ पे फाइंड my लिखा होता है, इसमें चले जाओ, मैंने ऑफ करके रखा है, आप इसको ऑफ कर दो। आपका एप्पल आईडी का पासवर्ड पूछेगा आपका फोन, वो एंटर कर दो और फाइंड my phone जो है आपका ऑफ हो जाएगा। एक बार आपने इसको ऑफ कर दिया, फिर उसके बाद आपके पीसी या मैक में आपने iTunes open किया है या फाइंडर, यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑप्शन जो की होती है आपके कीबोर्ड पे मैक में उसको प्रेस करके रखना है और रिस्टोर आईफोन जो बटन है उसको करना है क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपका जो डाउनलोड्स फोल्डर है उसके अंदर आपने I P S W file जो डाउनलोड की है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लो और यहाँ से कर लो ओपन। ओपन करने के बाद ये बोलेगा कि आपका जो आईफोन है इरेज हो जाएगा पूरा, मतलब सब डेटा डिलीट हो जाएगा इसमें से और ये iOS sixteen dot five dot one पे अपडेट हो जाएगा। तो रिस्टोर कर लो, बाद में आपको जो बैकअप है वो कैसे रिस्टोर करना है बताऊंगा मैं। अब यहाँ पे हमारा जो आईफोन है ये रीस्टार्ट हो गया क्योंकि इसमें जो iOS sixteen है वो इंस्टॉल हो चुका है। अभी हमको इसको बेसिक सेटअप करना है। यहाँ पे बस आपका कंट्री, रीजन वगैरह चूज करना है, एप्पल आईडी, पासकोड कुछ भी नहीं डालना है, बस नेक्स्ट नेक्स्ट करते जो है आप चले जाइए सेटअप मैन्युअली करके। यहाँ पे बस आपको अपने वाईफाई नेटवर्क से इसको कनेक्ट कर लेना है। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद अगेन आपको कंटिन्यू जो है करते जाना है और सेटअप लेटर कर लो मैक्सिमम जितना हो सके। पासकोड भी यहाँ पे आप सेट मत करो, जितना हो सके आपको यहाँ पे जो है कुछ भी सेटअप नहीं करना है। और don't transfer apps and data पे क्लिक करना है। एप्पल आईडी भी यहाँ पे नहीं डालनी है, फॉरगॉट पासवर्ड और don't have Apple I D पे क्लिक करके सेटअप लेटर इन सेटिंग करो और don't use कर दो क्योंकि अभी हमको एप्पल आईडी की यहाँ पे कोई भी जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे welcome to iPhone वाला स्क्रीन आपका आ जाएगा, स्वाइप अप कर लो। अभी आपका आईफोन जो है एकदम बेयर बोन्स है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं फोटोज वीडियो सब जो है हमारे डिलीट हो चुके हैं। तो अभी हमको इसको वापस लेके आना है। सबसे पहले हम iOS version यहाँ पे चेक कर लेते हैं। यहाँ पे सेटिंग के अंदर चले गए, जनरल में चले गए, जनरल के अंदर अबाउट में गए, अबाउट में यहाँ पे आप देख सकते हैं iOS sixteen dot five dot one तो सेफली सिक्योरली हमारे आईफोन पे इंस्टॉल हो चुका है। अभी आपका पीसी या मैक जो है उसमें फाइंडर या iTunes आप ओपन कर लो और यहाँ पे आपको जो आपका आईफोन है उसको ओपन कर लेना है। यहाँ पे अगर आपको वो पूछेगा कि setup as a new iPhone करना है या फिर रिस्टोर फ्रॉम मैक, तो setup as a new iPhone करो। अभी यहाँ पे मेरे मैक पे जो है ये पूछ नहीं रहा है। अभी यहाँ पे हम मैनेज बैकअप्स में चले जाते हैं तो हमारा जो बैकअप है ये बना हुआ है, लेकिन ये iOS seventeen का बैकअप है, हमको iOS sixteen में इसको इंस्टॉल करना है, डायरेक्टली होगा नहीं, करप्ट हो जाएगी फाइल। तो हमको मैनेज बैकअप पे क्लिक करना है, यहाँ पे दो फिंगर से टैप करना है, यानी कि राइट क्लिक करना है हमारे मैक के ऊपर और शो इन फाइंडर पे क्लिक करना है। यहाँ पे शो इन फाइंडर में ये आपको एक फोल्डर मिल जाएगा। इसके अंदर यहाँ पे जो ये फोल्डर की लिस्ट बनी हुई है, इसमें सबसे नीचे आप आएंगे तो इन्फो डॉट पी लिस्ट आपको यहाँ पे एक फाइल नजर आएगी और इन्फो डॉट पी लिस्ट वाली फाइल पे अगेन राइट क्लिक करो, यहाँ पे ओपन विथ में जाओ और यहाँ पे आपको एक टेक्स्ट एडिटर करके लिखा होगा। अब यहाँ पे नहीं नजर आ रहा तो मैं अदर पे टैप कर लेता हूँ और यहाँ पे जाके मैं टेक्स्ट एडिटर को चूज कर लेता हूँ। वैसे वहां पे डायरेक्टली आ ही जाता है। अब यहाँ पे टेक्स्ट एडिटर आ गया, इसको बड़ा कर लो और यहाँ पे कमांड एफ करके जो है फाइंड कर लेना है हमको। फाइंड क्या करना है, प्रोडक्ट करके लिखना है और वर्जन लिखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप प्रोडक्ट वर्जन करके आ गया। इसको थोड़ा जूम कर देता हूं मैं और यहाँ पे सेवनटीन लिखा है, इसको बस हमको करना है सिक्सटीन। सिक्सटीन करने के बाद यहाँ पे ऊपर जाएंगे तो फाइल को जो है हमको सेव कर लेना है। फाइल सेव हो गई, अब इसको क्लोज कर दो। अब हमारे फाइंडर में हम वापस आ जाते हैं। अब आप बोलेंगे विंडोज का कैसे करना है, तो विंडोज का मेथड ये है। अब विंडोज के लिए क्या करना है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। सबसे पहले अपने विंडोज के अंदर जो है iTunes download कर लो। ये iTunes का इंटरफेस है, same to same Mac page जो मैंने फाइंडर का इंटरफेस बताया वैसा ही है।
यहाँ पे आपको क्या करना है, आपके कीबोर्ड पे जो विंडोज का बटन है वो और आर दबाना है, या फिर सिंपली स्टार्ट मेनू पे जाके रन पे क्लिक करना है। फिर ये जो बॉक्स है ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे परसेंटेज ऐप डेटा परसेंटेज डाल के ओके पे क्लिक कर दो। उसके बाद ये वाला फोल्डर ओपन हो जाएगा और ऊपर जो है देख सकते हैं आप ऐप डेटा, उसके बाद रोमिंग, उसके बाद एप्पल कंप्यूटर, उसके बाद मोबाइल सिंक, उसके बाद बैकअप, उसके अंदर ये फोल्डर मिलेगा। तो फोल्डर ओपन कर लेना और यहाँ पे वही फाइल ओपन करना है जो हमने मैक पे ओपन की थी और उसके अंदर चले जाना है आपको।
उसके बाद का प्रोसेस जो है बिल्कुल सेम है। यहाँ पे प्रोडक्ट वर्जन आपको चूज कर लेना है और वहाँ पे सेवनटीन रहेगा, उसको सिक्सटीन कर लेना है। अभी आपको क्या करना है, मैनेज बैकअप पे जाना है। आपका जो बैकअप है यहाँ पे मौजूद है, बस रिस्टोर बैकअप पे क्लिक करो। यहाँ से आपका जो बैकअप है वो चूज कर लो और रिस्टोर पे आपको टैप कर देना है। इरेज एंड रिस्टोर करके लिखा आएगा, मतलब आपके आईफोन में जो कुछ है वो डिलीट होगा, कुछ है ही नहीं तो डिलीट होना क्या है। तो बस रिस्टोर पे टैप करो और वेट करो अपने बैकअप को आपके आईफोन पे इंस्टॉल होने के लिए। आपके आईफोन के ऊपर एप्पल लोगो आए, कुछ भी आए, आपको बिल्कुल भी आपके आईफोन को छेड़ना नहीं है। यहाँ पे वायर इसकी निकलनी नहीं चाहिए, आपको कुछ भी नहीं करना है, बस इसको इसका काम करने दीजिए। और यहाँ पे आपके पीसी या मैक से जो सारा डेटा है वो आपके आईफोन में आ रहा है। बिल्कुल भी आपके मैक को पीसी को बंद होने नहीं देना। इंटरनेट कनेक्शन की आपको जरूरत नहीं, क्योंकि बैकअप आपके पीसी या मैक में वही यहाँ पे रिस्टोर किया जा रहा है। तो गाइस अपना फोन हो गया रिस्टोर और यहाँ पे फोटोज में चलते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं जो फोटोज हमारे थे फोन में वो वापस आ गए, फोटोज वीडियोज वैसे के वैसे। और हम जो है हमारे सेटिंग्स में जनरल में अबाउट में चल के देख लेते हैं सॉफ्टवेयर वर्जन कौन सा है। तो सॉफ्टवेयर वर्जन जो है हमारा iOS sixteen dot five dot one successfully restore हो गया है, इंक्लूडिंग the backup. तो ये तरीका है दोस्तों जिससे आप iOS seventeen से iOS sixteen पे डेटा लॉस किए बिना ट्रांसफर कर सकते हो सारी चीजें और डाउनग्रेड भी कर सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, घर बैठे। किसी की आपको मदद की जरूरत नहीं, किसी के पास जाने की जरूरत नहीं। पीसी या मैक होना जरूरी है। अगर पीसी या मैक नहीं है तो प्लीज अटेम्प्ट मत करो कुछ भी करने का, उल्टी सीधी चीजें, क्योंकि iOS seventeen का जो बैकअप है वो रिस्टोर आप iOS sixteen पे नहीं कर पाएंगे। और एक चीज मैं आपको बताता हूँ, इन केस आपने iOS seventeen का बैकअप जो है उसको मॉडिफाई किया, जैसे मैंने बताया iOS sixteen पे आप उसको रिस्टोर करने गए लेकिन iOS sixteen पे वो रिस्टोर नहीं हुआ, करप्ट हो गया। उस केस में आप क्या करो, आपका आईफोन जो है iOS sixteen पे ही जब होगा उसको सेटअप कर लो, iOS seventeen फिर से जो है इसके अंदर री इंस्टॉल कर लो। कैसे करेंगे, setting general about software update में जाके बीटा वर्जन चूज करना है आपको और उसको वहां से जो है डाउनलोड इंस्टॉल कर लेना है। और उसके बाद जो आपका iOS seventeen का बैकअप था जो फेल हो गया मॉडिफाई करने के बाद, उसको वापस मॉडिफाई कर दो, सिक्सटीन का सेवनटीन कर दो और फिर से जो है उसको वापस अपने फोन पे डाल दो, क्योंकि ये बेटा वर्जन है और इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, आपका आईफोन का बैकअप जो है वो करप्ट भी हो सकता है, तो इस केस में आपका डेटा लॉस नहीं होगा। यही सबसे सेफ और सिंपल मेथड है। और एक चीज बता देता हूं, अगर आपको डर लग रहा है सब करने पे तो iOS seventeen पे ही बने रहो, अब उतना बुरा नहीं है iOS seventeen और धीरे धीरे जो है इंप्रूव होता चला जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये मेथड समझ में आया होगा और आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.